दक्षिण अफ्रीका में पंद्रहवां ब्रिक्स सम्मेलन समाप्त हो गया। दो दिनों तक चले इस समिट में लोगों की नजरें टिकी हुई थी भारत के पीएम और चीन के राष्ट्रपति के बीच होने वाली मुलाकात पर। तो कैसी रही दोनों नेताओं की मुलाकात और समिट में हुआ क्या महत्वपूर्ण फैसला, देखते हैं ये रिपोर्ट। साउथ अफ्रीका में पंद्रहवीं ब्रिक्स समिट के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping ने एक दूसरे के साथ हाथ मिलाया। प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू होने से ठीक पहले दोनों नेताओं के बीच कुछ सेकंड की बातचीत भी हुई, लेकिन दोनों नेताओं ने किस मुद्दे पर चर्चा की, इस पर किसी भी पक्ष की ओर से कोई जवाब नहीं आया। इससे पहले नवंबर 2022 में PM Modi और Xi Jinping ने इंडोनेशिया में हुई जी ट्वेंटी समिट में बातचीत की थी, लेकिन इस बातचीत का खुलासा आठ महीने बाद हुआ था। ऐसे में उम्मीद है कि दक्षिण अफ्रीका में दोनों नेताओं के बीच जो बातचीत हुई उसका खुलासा शायद जल्द हो जाए। देशवासियों की नजरें इस बात पर हैं, क्या PM Modi ने जिनपिंग से चीन घुसपैठ का मुद्दा उठाया? क्या उन्होंने चीनी सैनिकों को अप्रैल 2020 से पहले की स्थिति में लौटने को कहा है? सीमा विवाद पर दोनों के बीच क्या बातचीत हुई? मोदी जिनपिंग मुलाकात के खुलासे का देश इंतजार कर रहा है, लेकिन ब्रिक्स समिट में जो सबसे बड़ा फैसला हुआ वो इसके विस्तार से जुड़ा हुआ है। अगले साल जनवरी से ब्रिक्स में शामिल देशों की संख्या पांच से बढ़कर सीधे ग्यारह हो जाएगी। इसमें छह नए देशों को शामिल करने का फैसला किया गया, जिसमें अर्जेंटीना, सऊदी अरब, यूएई, मिस्र, इथोपिया और ईरान शामिल है। ये एक जनवरी 2024 से ब्रिक्स के परमानेंट सदस्य बन जाएंगे। साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति Cyril Ramaphosa ने बताया कि पहले फेज की बैठक में इन देशों को संगठन का मेंबर बनने का निमंत्रण दिया गया है। db live ki report.